पूरी तरह से एक एक रोटी की बाइट बना रहे हैं भैया, बहुत गजब।
बहुत और सोच रहे हैं आज अंडा चिल्ली है तो हम लोग पंद्रह रोटी क्या बीस रोटी भी उड़ा देंगे।
और बहुत अमेजिंग Allahabadi यूट्यूब चैनल में सभी दर्शकों का स्वागत है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं सामने प्लेट में अंडा चिल्ली और रोटी रखी हुई है। मतलब आज जो चैलेंज होने चल रहा है, अंडा चिल्ली और रोटी खाने का चैलेंज होने चल रहा है। यह चैलेंज कैसे लगेगा, आइए पवन इलाहाबादी जी से मिलकर बात करते हैं।
अमेजिंग Allahabadi यूट्यूब चैनल में सभी दोस्तों स्वागत है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर अंडा चिल्ली के साथ में लगा हुआ है पंद्रह रोटी। तो आज हमारा पंद्रह रोटी अंडा चिल्ली EATING CHALLENGE है और इस चैलेंज में फूलचंद जी के साथ बैठे हुए शंकर जी। तो देखते हैं दोनों चैलेंजरों में फर्स्ट कौन आता है, कौन सोलह सौ इनाम की राशि ले जाता है, कौन सिर्फ अंडा चिल्ली और ओ, रोटी का आनंद लेकर के जाता है।
बहुत बहुत धन्यवाद। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं इस चैलेंज में शंकर और फूलचंद पूरी तरह से कमर कस के बैठ चुके हैं और एक दूसरे को बहुत ही गजब निगाहों से देख रहे हैं। और तो देखना है कि सबसे पहले इस थाली को खाली करके पंद्रह सौ रुपए का नगद पुरस्कार,
पंद्रह सौ नहीं, सौ रुपए बोनस है, सोलह सौ पंद्रह रोटी के।
ओहो सोलह सौ रुपए का नगद पुरस्कार कौन लेकर जाते हैं। देर न करते हुए टाइमर को चालू कर दीजिए। और यहाँ पर टाइमर चालू हो चुका है। टाइमर चालू होते ही दोनों लोग पूरी तरह से एक एक रोटी की बाइट बना रहे हैं भैया, बहुत गजब।
बहुत और सोच रहे हैं आज अंडा चिल्ली है तो हम लोग पंद्रह रोटी क्या बीस रोटी भी उड़ा देंगे।
और बहुत गजब। और यहाँ पर देखते ही देखते जो हिम्मत चाहिए था, साहस चाहिए था, स्पीड चाहिए था, तुरंत लगा दिए हैं शंकर। और उसका अनुसरण करते हुए इस समय फूलचंद भी अपनी एक्सीलेटर को हौक दिए हैं बहुत तेजी से।
और देखते हैं फूलचंद जी आज क्या करते हैं, कौन सी पावर लगाते हैं, शंकर जी के आगे कितना चल पाते हैं।
बहुत गजब। और यहाँ पर शंकर,
बहुत बढ़िया। और ग्रेवी को बहुत बीच से खोद खोद के निकाल रहे हैं, ऐसा लग रहा है शंकर जी।
हाँ,
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है।
खोदने से पानी निकल जाता है <laughs> तो ग्रेवी है यहाँ पे पूरी तरह से ग्रेवी को ढूंढा जा रहा है, कहाँ कहाँ ग्रेवी बैठी हुई है।
हाँ।
और पूरी तरह से शंकर इस समय जो बाइट ले रहे हैं, बहुत मस्ती से बाइट ले रहे हैं और इनके बाइट का जवाब दे रहे हैं फूलचंद, जो कि बहुत ही गजब तरीके से एकदम मस्ती से, मतलब जो अंडा चिल्ली है, ऐसा लग रहा है कि लोगों से बहुत तगड़ी दोस्ती करके बैठ चुकी है।
और फूलचंद जी फायर है तो देखते हैं क्या करते हैं आज, उड़ा पाते हैं या नहीं। बहुत बढ़िया। और शंकर जी कह रहे हैं चलो हम पीछे पीछे आ रहे हैं।
बहुत गजब। हाँ तो भैया पीछे नहीं जाना है, एकदम आगे जा, जाना है और
<laughs> आगे जाओ चाहे पीछे आओ। शंकर जी सब नहीं,
सोलह सौ रुपए लेकर जाना है। अगर आगे नहीं जा पाएंगे तो हंड्रेड परसेंट एक रुपए नहीं पाएंगे, केवल अंडा चिल्ली और रोटी खाएंगे।
लेकिन शंकर जी बोल रहे हैं हम आगे जाएंगे पीछे कैसे जाएंगे, इसलिए थोड़ा सा वो कर रहे हैं, कह रहे हैं आगे आगे जाएंगे।
हाँ। बहुत गजब,
ये तो वक्त ही बताएगा कौन आगे जाएगा कौन पीछे जाएगा। मतलब एंड में जो चैलेंजर विन कर पाएगा, जो इतनी चिल्ली और रोटी खत्म करेगा वही चैलेंजर विन कर पाएगा।
बहुत गजब। और यहाँ पर फूलचंद
रोटी ही खत्म करना बहुत बहादुरी की बात नहीं है।
और फूलचंद का जो एक्सीलेटर है, एक तरफा एक्सीलेटर होता है, चल जाता है तो चलता ही रहता है। इसमें सुधार तब होता है, थोड़ा बहुत तेजी और धीमा पकड़े रहते हैं, लेकिन एक हिसाब से चलते हैं। और
फूलचंद जी एक ऐसे चैलेंजर है जो ग्रीन सिग्नल का इंतजार नहीं करते हैं। नॉन स्टॉप इनकी गाड़ी एक ही प्लेटफार्म पे रुकती है मतलब बिना रुके स्टेशन पर पहुँचती है।
हाँ। बहुत गजब। और इधर शंकर पूरी तरह से अपने आप को सजो लिए हैं, सोच रहे हैं कि अगर हमें एक सोलह सौ रुपए लेकर जाना है तो जाना है किसी भी कीमत पर, फूलचंद को जीतने नहीं देंगे। और फूलचंद भी पूरी तरह से अपना दिल में ठान लिए हैं कि देखते हैं शंकर कैसे जीतते हैं।
और जो भी चैलेंजर है, उनकी गाड़ियाँ आउटर पर खड़ी हो जाती है एक बार।
हाँ।
ग्रीन लाइट के इंतज़ार करने लगती है, उनको सिग्नल नहीं मिल पाता कई बार। तभी गड़बड़ाते हैं।
और इधर
बहुत बढ़िया।
फूलचंद के मशीन में थोड़ा सा एरर आता है, लेकिन लास्ट में आता है। तो दो मिनट इकतीस सेकेंड के ऊपर टाइमर जा चुका है और दो मिनट इकतीस सेकेंड में लगभग लगभग काफ़ी हद तक की रोटियाँ समाप्त हो गई हैं।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी क्वेश्चन है। और हमको लग रहा है सात आठ मिनट तो लगा ही देंगे इस पंद्रह रोटी और पनीर चिल्ली ओ, अंडा चिल्ली को खाने में। बहुत बढ़िया।
बहुत गजब। और जो साहस और हिम्मत चाहिए था वो साहस हिम्मत लगाए हैं दोनों लोग और मंजिल की ओर भागना चाह रहे हैं, जबकि शंकर काफ़ी हद तक का तेज़ी बढ़ते हुए चलते चले जा रहे हैं और इधर फूलचंद अब शंकर को कानसर करते हुए चल रहे हैं और देखते ही देखते शंकर काफ़ी हद तक का रोटी से बढ़त बनाए हैं तो फूलचंद चिल्ली से बढ़त बनाए हैं।
बहुत बढ़िया। और दोनों चैलेंजर अपनी अपनी होशियारी में हैं। बहुत बढ़िया।
बहुत गजब।
अगर होशियारी बरतेंगे नहीं तो चैलेंज पीछे भी हो जाएँगे।
और देखते ही देखते फूलचंद भी आ चुके हैं एकदम रौनक पे और सोच रहे हैं कि किसी भी कीमत पर अब आगे नहीं जाने देंगे, क्योंकि हम लगभग लगभग फूलचंद
क्योंकि शंकर जी बोल दिए हम आगे आगे चलेंगे, फूलचंद जी को पीछे पीछे चलना होगा, लेकिन अभी भी फूलचंद जी पीछे ही है, लेकिन आगे बढ़त बनाने की कोशिश कर रहे हैं।
हाँ और जैसे शंकर कहे थे कि आगे आगे चलेंगे, उसी तरह से आगे हो भी गए हैं। तो अभी जो चिल्ली है, चिल्ली से पीछे चल रहे हैं, लेकिन शंकर इस समय जो बाइट ले रहे हैं, उसमें चिल्ली एकदम पूरी तरह से दिल्ली पहुँच जाएगी।
हाँ चिल्ली आज लग रहा है, चिल्ली अपना असर नहीं दिखा रही मतलब तीखी नहीं है, इस वजह शंकर जी चल रहे हैं, नहीं तो शंकर जी तो अब तक अपना धनुष बाण रख देते।
हाँ और यहाँ पर पूरी तरह से जो स्पीड लगाना चाहिए था वो लगा दिए हैं दोनों लोग। मंजिल की ओर एकदम पूरी तरह से कदम बढ़ाना चालू कर दिए हैं और लगभग लगभग मंजिल बहुत दूर नहीं है, नज़दीक आ चुकी है। सोलह सौ रुपए एकदम लहलहाते हुए किसके हाथ में जाएगा अभी कोई पता नहीं है।
और फूलचंद जी के पास चार रोटी है तो शंकर जी के पास दो रोटी, और दो रोटी को कैसे कवर करेंगे फूलचंद जी समझ सकते हैं।
बहुत गजब। और देखना है कि क्या कमाल करते हैं। चिल्ली लगभग बराबर चल रही है, लेकिन रोटी का जो अंतराल आ चुका है इसमें
अगर शंकर जी को आज आउटर पे खड़ा होना पड़ा, अगर ग्रीन सिग्नल ना मिला तो थोड़ा सा गड़बड़ हो सकती है, अगर ग्रीन सिग्नल मिलता रहा तो शंकर हंड्रेड परसेंट आज विन कर जाएँगे। बहुत बढ़िया।
बहुत गजब। और शंकर का अगर ग्रीन सिग्नल का इंतज़ार किए तो समझ के चलिए यहाँ पर फूलचंद उसका फ़ायदा बहुत तेज़ी से उठाना चाहेंगे। और
लेकिन आज शंकर जी ग्रीन सिग्नल देखना भी नहीं चाह रहे हैं, आज सोच रहे हैं डायरेक्ट स्टेशन पे ही गाड़ी खड़ी करेंगे प्लेटफार्म को पे नहीं खड़ी करेंगे मतलब आउटर पे नहीं खड़ी करेंगे।
हाँ।
अब मिल रहा है।
हाँ हाँ हाँ। अब जो है थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा शंकर को, ऐसा लग रहा है, क्योंकि इनकी जो स्पीड है वो भी थोड़ा सा स्लो होती नज़र आई है, जबकि फूलचंद की स्पीड उसी तरह से बरकरार है और तेज़ी बरतते, जिस तरह तेज़ी बरत रहे थे उसी तरह से तेज़ी बरतते हुए मंजिल की ओर भाग रहे हैं।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है। और ग्रीन सिग्नल का इंतज़ार खत्म हुआ है और गाड़ी चल पड़ी है, बहुत बढ़िया।
बहुत गजब। और देखते ही देखते शंकर फिर से आ चुके हैं
और अब हैवी बाइट के साथ आ चुके हैं, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है।
और जो हैवी बाइट ले रहे हैं उसके आगे शायद फूलचंद पीछे हो जाएँगे और पीछे होंगे भी तो बस थोड़ा सा ही पीछे होंगे। पाँच मिनट अट्ठाईस सेकंड के ऊपर जो टाइमर हमारा समय दर्शाया है वो बहुत ही गजब तरीके से इन लोगों को लेकर मंजिल की ओर जा रहा है। तो सोलह सौ रुपए किसके हिस्से में जाएगा दर्शक जान गए होंगे। अगर जान गए हैं तो कमेंट अभी ही करके बताएँ कि यह सोलह सौ रुपए क्या फूलचंद पकड़ पाएँगे या फिर नहीं पकड़ पाएँगे।
पकड़ भी सकते हैं अगर थोड़ी सी पावर लगाएँगे तो लेकिन पावर किसके आगे लगाएँगे, यहाँ शंकर बैठे हैं।
और पावर अब शायद नहीं लगा पाएँगे क्योंकि उस पावर को लगाने के लिए बहुत तेज़ी बरतनी पड़ेगी। शंकर के पास जो रोटी का टुकड़ा हाथ में बचा हुआ है वही रोटी बची हुई है, जबकि फूलचंद के थाली में अभी भी दो रोटियाँ पूरी तरह से अटखेलियाँ करती नज़र आ रही हैं।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है। और सोच रहे हैं एक रोटी से लपेट लेते हैं चिल्ली को पूरा, बहुत बढ़िया, लेकिन लपेट नहीं पाएँगे शंकर जी।
बहुत गजब। अगर आवश्यकता हो तो एक रोटी और लाया जाए।
अरे यार नहीं भाई।
अरे नहीं भाई।
बहुत गजब। और हो सकता है कि फूलचंद थोड़ा सा अपने आप को अगर एक्स्ट्रा पावर दे देते हैं तो अभी भी कवर कर सकते हैं, लेकिन अब कवर करना हमको नहीं लगता है कि इनके लिए संभव होगा।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है।
और ये लास्ट बाइट रोटी की जा चुकी है शंकर जी के मुंह में, और इधर फूलचंद के थाली में एक रोटी भी पूरी तरह से बरकरार है, बची हुई है चिल्ली शंकर के थाली में। तो देखते हैं इस अंडा चिल्ली को कैसे अंजाम देते हैं।
ओए बल्ले बल्ले।
<laughs> रोटी मंगा दे क्या दो शंकर? लेकिन रोटी नहीं, वो ऐसे ही चिल्ली चिल्ली का इस्तेमाल करेंगे, बहुत बढ़िया।
बहुत गजब। और इधर फूलचंद अब आराम से खाते नज़र आ रहे हैं क्योंकि सोच रहे हैं।
और चटपटी चिल्ली का आनंद लेते हुए शंकर जी इस चैलेंज को विन कर चुके हैं, तो शंकर जी का धन्यवाद करते हैं और फूलचंद जी आए, हौसला दिखाए, फूलचंद जी का भी धन्यवाद करते हैं।
जैसे कि आप लोग देख रहे हैं इस चैलेंज में फूलचंद और शंकर पूरी तरह से मंजिल की ओर भागना चाहें। फूलचंद तो तेज़ी बरत रहे थे लेकिन उस तरह से तेज़ी नहीं बरत पाए जिस तरह से शंकर अपनी स्पीड दिखाए हैं। शंकर इस चैलेंज में जीत हासिल कर लिए हैं और पूरी तरह से जीत गए हैं। पैसा भी इनके हाथ में पहुंच चुका है। पैसा मिल गया भैया?
हाँ हाँ हाँ।
कितना है?
सोलह सौ।
पूरा है ना?
और का?
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो अंडा चिल्ली रोटी खाने में कोई दिक्कत तो नहीं हो शंकर जी?
<clears throat> दिक्कत भाई हो तो खाई पाई भाई।
<laughs> देख लीजिए, जब चैलेंज को कंप्लीट कर लेते हैं शंकर जी की आवाज़ अलग हो रहती है, जब
सोलह सौ सोलह।
हाँ।
नहीं खा पाते हैं तब तो इनकी जो
इनकी निगाहें एकदम पैसा पे रहती है कि यार ये पैसा चला गया उनके हाथों में और चेहरे पर कुछ जो मुस्कान दिख रही है इस पे सिकन दिखाई देती थी।
हाँ। हाँ हाँ तो फूलचंद जी आपको यह चैलेंज कैसे लगा?
बहुत अच्छा लगा।
खाने में कोई दिक्कत तो नहीं हुई?
नहीं खाने में तो तभी तो मज़ा आया।
हाँ तो ये लोग आए हौसला दिखाए इन लोगों का धन्यवाद करते हैं और इसी तरह से आप लोग हौसला बढ़ा करके चैलेंज में आते रहे एक से एक वीडियो में चैलेंज का आनंद उठाते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद।